हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं TATA POWER के स्टॉक के बारे में। TATA POWER के अगर दोस्तों आप शेयर होल्डर हैं तो आपके लिए डेफिनेटली बहुत बड़ी खबर निकल के आई है, because company ने किया है कोलैबोरेशन। कंपनी ने देखिए करार किया है आर डब्ल्यू ई के साथ। कौन सी कंपनी है ये और किस बात पे करार आपको होता हुआ देखने को मिला है, इसके ऊपर बात करेंगे। एंड डेफिनेटली आप सबके दिमाग में यही क्वेश्चन आ रहा होगा कि खबरें लगातार बढ़िया आ रही है बट स्टॉक में लगातार गिरावट जारी है, ऐसा क्यों आपको होता हुआ देखने को मिल रहा है, क्या इसके पीछे सबसे बड़े कारण है, उसके बारे में भी इस वीडियो में बात करेंगे। और बात करेंगे 22 फरवरी के टारगेट के ऊपर भी। तो वीडियो को देखिएगा आप पूरा ज़रूर। फ्रेंड्स, चैनल से पहली बार अगर आप जुड़े हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो बढ़िया लगे तो वीडियो को लाइक करके आप ज़रूर जाइएगा। तो दोस्तों देखिए TATA POWER में अगर आप आज देखेंगे तो डेफिनेटली, अ, कोशिश पूरी कर रहा था स्टॉक बढ़ने की, और अगर आप देखते हैं तो स्टॉक ने हाई बनाया था दो सौ सत्ताईस रुपये के आसपास का, और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर गिरावट बनती हुई देखने को मिली because market, market में बहुत प्रेशर है। आज अगर आप एडवांस डिक्लाइन रेशियो देखेंगे तो एक समय पे वन इस टू एट का था, यानी सिर्फ एक शेयर बढ़ रहा था और उसके सामने आठ शेयर गिरते हुए देखने को मिल रहे थे। ऐसा मार्केट का देखिए एडवांस डिक्लाइन रेशियो था। तो डेफिनेटली मार्केट बिल्कुल सही लेवल्स पर अभी आपको यहाँ पर चलता हुआ देखने को नहीं मिल पा रहा है। और सबसे बड़ा कारण सबको पता है कि देखिए रशिया यूक्रेन क्राइसिस है, ये जो काम करते हुए देखने को मिल रहा है अनडाउटेडली बहुत ज़्यादा ख़राब है सारे ग्लोबल मार्केट्स के लिए। और आज बीच में एक बढ़िया बयान निकल के आया था कि जो बाइडेन, जो अमेरिका के प्रधानमंत्री, माफ़ कीजिएगा राष्ट्रपति है, अ, उन्होंने साफ-साफ कहा था कि हाँ वो आपको मीटिंग करते हुए देखने को मिलेंगे रशिया के प्रे-, प्रेसिडेंट पुतिन के साथ। बट, अ, दिन में कह सकते हैं कि खबर के कारण मार्केट ने एक अच्छी खासी रिकवरी दिखाई, बट दो, दो ढाई बजे के आसपास देखिए खबर निकल के आती है रशिया की तरफ से कि वो लोग इंटरेस्टेड नहीं है, और उन्होंने कहा कि कोई ठोस हमारे पास देखिए मुद्दा नहीं है जिस पे हम बातचीत करते हुए देखने को मिले। और कह सकते हैं कि देखिए अड़ियल स्वभाव रशिया भी अपना दिखाता हुआ देखने को मिल रहा है। कल यूके के देखिए, अ, जो प्राइम मिनिस्टर है उन्होंने क्या कहा था, उन्होंने कहा था कि जो अभी, अ, रशिया काम कर रहा है वो वर्ल्ड वॉर थर्ड आपको आता हुआ देखने को मिलेगा, और ऐसा वर्ल्ड वॉर सेकंड के बाद आपको देखने को मिलेगा कि इतने बड़े युद्ध की कोई तैयारी करता हुआ देखने को मिल रहा है। तो ये वर्ल्ड, वर्ल्ड वॉर थर्ड का उन्होंने द्वारा, अ, कहा गया। तो डेफिनेटली देखिए मार्केट्स के लिए जो सेंटिमेंट है वो बिल्कुल भी पॉजिटिव आपको देखने को नहीं मिल रहे हैं। एंड मार्केट लगातार दोस्तों अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर, अ, गिरते हुए देखने को मिल रहे हैं, जिसमें बाजार की कुछ गलती नहीं है, बस जो खबरें हैं उसके कारण दोस्तों बाजार में इतना ज़्यादा प्रेशर क्रिएट होता हुआ देखने को मिल रहा है, जिसके कारण सारे स्टॉक्स आपको पिटते हुए नजर आ रहे हैं, कोई सा भी हो। आज TATA POWER कह सकते हैं कि ज़्यादा गिरता हुआ देखने को नहीं मिला है, क्योंकि पावर स्टॉक्स के अंदर आज एक बहुत बड़ी बिकवाली देखने को मिल रही थी और ज़्यादा पावर स्टॉक्स गिर रहे थे। उसके बावजूद देखिए TATA POWER बढ़िया आपको करता हुआ देखने को मिला। तो डेफिनेटली यहाँ पे TATA POWER में दोस्तों जो खबर निकल के आई है उसके कारण यहाँ पे कह सकते हैं कि, अ, जो गिरावट है वो आपको कम देखने को मिल रही है, और जो री-, जो रिकवरी आई थी वो जस्ट उसी खबर के कारण आई थी। क्या खबर निकल के आई है, चलिए सबसे पहले ऊपर इसके ऊपर नजर डाल लेते हैं।
तो दोस्तों देखिए TATA POWER TATA POWER के द्वारा ये मीडिया रिलीज़ की गई है और उन्होंने क्या कहा है कि R W E and Tata Power collaborate to explore potential for development of offshore wind projects in India. तो देखिए यहाँ पे लगातार रिन्यूएबल एनर्जी, लगातार आपको कह रहा हूँ कि देखिए जिस प्रकार से कंपनी काम करती हुई देखने को मिल रही है रिन्यूएबल एज ए स्पेस के अंदर, वो अनडाउटेडली मैसिव है। और मुझे लगता है कि देखिए जिस प्रकार के प्रोजेक्ट्स लगातार TATA POWER को मिलते हुए देखने को मिल रहे हैं, बहुत बढ़िया देखिए ये कह सकते हैं कि आपको TATA POWER काम करता हुआ देखने को मिल रहा है। एंड लगातार कंपनी अगर आप देखेंगे तो दूसरी कंपनी के साथ कोलैबोरेशन कर रही है, करार कर रही है, एंड कह सकते हैं कि ये बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। आर डब्ल्यू दोस्तों जो है वो कंट्रीब्यूट करता हुआ देखने को मिलेगा टेक्निकल और कमर्शियल एक्सपर्टाइज के अंदर, और उनका 20 साल का अच्छा खासा ट्रैक रिकॉर्ड है ऑफशोर विंड के अंदर। और ये डेफिनेटली देखिए जो खबर निकल के आई वो बहुत इंपॉर्टेंट थी, because India अगर आप देखेंगे एक अनएक्सप्लोर्ड हाईली अट्रैक्टिव मार्केट है जो ऑफशोर विंड अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट करता है। और यहाँ पर करीबन 7600 लार्ज कोस्ट लाइन है, बहुत इंपॉर्टेंट, 7600 किलोमीटर बहुत ज़्यादा होता है उसका। दोस्तों यहाँ पे एक कोस्ट लाइन है जिसका देखिए एमओयू साइन किया गया है TATA POWER और renewable energy limited R W, Tata Power renewable energy limited और आर डब्ल्यू ई, उन्होंने देखिए यहाँ पे कह सकते हैं एमओयू साइन किया है जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अनाउंस किया था 30 गीगावाट अचीव करने का जो ऑफशोर विंड इंस्टॉलेशन है 2030 तक। तो डेफिनेटली अब बोलियाँ लगती है और बोलियाँ दोस्तों जो मिलती हुई देखने को मिलती है कंपनीज को हमेशा बढ़िया रहती है, और TATA POWER डेफिनेटली इसमें आपको बहुत बढ़िया काम करता हुआ देखने को मिल रहा है। और TATA POWER के देखिए यहाँ पे जो सीईओ और मैनेजिंग डायरेक्टर है डॉक्टर प्रवीर सिन्हा, उनकी तरफ से कहा गया कि आर डब्ल्यू ई हमारा एक आइडियल पार्टनर रहता हुआ देखने को मिलेगा जो ऑफशोर विंड प्रोजेक्ट्स करेगा। और डेफिनेटली देखिए यहाँ पे कंपनी ने यही कहा है कि हमारा जो यहाँ पर टारगेट है कि जल्दी जल्दी इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करें और जो सरकार का मोटिव है डेफिनेटली उसको पूरा करते हुए नजर आए। तो I think undoubtedly खबर बहुत इंपॉर्टेंट है और खबर बहुत बड़ी है। 7000 किलोमीटर मतलब आप समझ लीजिए कि कितना बड़ा प्रोजेक्ट आपको रहता हुआ देखने को मिलेगा। कंपनी के द्वारा देखिए स्पेसिफिकेशंस नहीं दिए गई है कि कितने रुपए का प्रोजेक्ट है, बट डेफिनेटली अच्छा खासा आपको बड़ा प्रोजेक्ट रहता हुआ देखने को मिल रहा है जो यहाँ पर TATA POWER को R W E, Tata Power R W को मिलता हुआ देखने को मिला है, जो ऑफिशियल पार्टनरशिप अनाउंस हुई है। तो मुझे लगता है कि देखिए जो रिसेंट डेवलपमेंट्स हो रहे हैं TATA POWER के अंदर वो बहुत बढ़िया है। हाँ, मार्केट अगर आप देखेंगे तो बिल्कुल बढ़िया सपोर्ट नहीं कर रहा है। देखिए एक बात होती है कि मार्केट सपोर्ट करे देन आपको डेफिनेटली देखिए स्टॉक्स के अंदर मूव आता हुआ देखने को मिलता है, बट अगर दोस्तों मार्केट सपोर्ट करता हुआ देखने को आपको नहीं मिलेगा देन अनडाउटेडली देखिए गिरावट अगर आएगी तो उसमें दोस्तों यहाँ पर आपको सहन करनी पड़ेगी। Because अगर आज आप देख रहे हैं आज हमारे सारे स्टॉक्स गिरते हुए देखने को मिल रहे हैं, जो भी यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। एडवांस डिक्लाइन की देखिए यहाँ पर कह सकते हैं कि बिल्कुल कमर टूटी हुई है, एक शेयर बढ़ रहा है तो आठ शेयर गिर रहे हैं। ऐसा मार्केट डेफिनेटली देखिए हमने ज़्यादा विटनेस नहीं किया है पिछले दो साल के अंदर। और अभी दोस्तों अगर हम यहाँ पे आप, आपको ये बाजार देखने को मिल रहा है तो मुझे लगता है कि ज़्यादा आपको चौंकना नहीं चाहिए, बट डेफिनेटली इसमें से कुछ इंटरेस्टिंग पॉइंट्स उठाने चाहिए। सबसे पहली बात तो क्या है, हमेशा जब भी देखिए मार्केट में फियर क्रिएट होता है उसके बाद एक बहुत बढ़िया तेजी आती है और कह सकते हैं एक बुल रन देखने को मिलता है। और इसका एग्जाम्पल अगर आप देखेंगे तो वो था कोविड। अभी क्या हो रहा है, फियर ही तो है मार्केट के अंदर, हमको मार्केट को ये फियर है कि कोई नई खबर, खराब खबर निकल के ना आ जाए, बट मुझे लगता है कि देखिए यही मौका होगा जहां पर आप डेफिनेटली बाइंग करके बैठ सकते हैं।
होगा क्या कि देखिए ये fear definitely at the end आपको आता हुआ देखने को मिलेगा ही मिलेगा। हाँ, ये नहीं पता कि वो पाँच दिन में होगा, दस दिन में होगा, एक महीने में होगा, ये किसी को नहीं पता है। बट मुझे लगता है कि डेफिनेटली देखिए ये जो कह सकते हैं कंट्रीज़ है, रशिया, वो भी ज़्यादा देखिए इसको बढ़ाने की कोशिश नहीं करना चाहेगा, बिकॉज देखिए एक इकोनॉमिक डिसरप्शन देखने को मिलता है। अगर किसी भी कंट्री का Share Bazar गिर रहा है, इसका मतलब दोस्तों उस कंपनी की इकोनॉमी में आपको गिरावट आती हुई देखने को मिल रही है। और रशिया का जो आज इंडेक्स है, आरटीएस इंडेक्स जो होता है उनका, वो करीबन तीन परसेंट नीचे ट्रेड कर रहा था। तो आप समझ लीजिए कितना पैसा वहाँ के इन्वेस्टर्स भी लॉस करते हुए देखने को मिलेंगे, और हमारे तो लॉस कर ही रहे। तो ये मुझे लगता है कि देखिए दोनों कंट्रीज़ को सोचना चाहिए, रशिया और यूक्रेन को। और डेफिनेटली देखिए अब इस पर यूएसए का अगर आप रुख देखेंगे तो वो नरम पड़ता हुआ देखने को मिल रहा है। परसों तक जो बाइडन कह रहा था कि मैं उनसे बातचीत नहीं करूंगा, लेकिन यूएसए को ही पता है कि अगर ऐसा ही हालात चलता रहा तो स्टॉक मार्केट की हालत खराब रहती हुई देखने को मिलेगी, कमोडिटी की प्राइस बढ़ती हुई देखने को मिलेगी, और हो सकता है कि क्रूड और भी आपको यहाँ पर महंगा होता हुआ देखने को मिले, जो डेफिनेटली अगर वॉर होता है तो क्रूड कहाँ पहुँच जाएगा ये किसी को नहीं पता है। तो जो इकोनॉमी में डिसरप्शन होते हुए देखने को मिल रहे हैं, मुझे लगता है कि एट द एंड डेफिनेटली वो आते हुए देखने को मिलेंगे। और ये हो सकता है कि देखिए ये हफ्ता और वॉलेटिलिटी हम थोड़ा बहुत देख लें। इंपॉर्टेंट डेट ये कि देखिए थर्सडे को अगर मीटिंग होती है दोनों कंट्री के आ, कह सकते हैं प्रेसिडेंट्स की, जो जो बाइडन है एंड जो पुतिन है, अगर उनकी देखिए मीटिंग होती हुई देखने को मिलती है थर्सडे को, देन डेफिनेटली देखिए कुछ ना कुछ तो बाजार बढ़िया करता हुआ देखने को मिलेगा। तो आपकी आपको फोकस करना है कि हाँ इन स्टॉक्स को होल्ड करना है रेदर देन सेलिंग। अगर आप होल्ड करेंगे देन डेफिनेटली देखिए ये स्टॉक्स बढ़िया करते हुए देखने को मिलेंगे एट द नियर टर्म, ये बात आप याद रखिएगा। अब बात करते हैं दोस्तों कल के टारगेट के बारे में। अब बात करते हैं दोस्तों टारगेट्स के बारे में। डेफिनेटली देखिए टारगेट्स निकालना अभी बेहद मुश्किल होगा क्योंकि मार्केट को पता नहीं है। देखिए आज सेंटीमेंट भले कितना ही यहाँ पे आपको बढ़िया रहता हुआ देखने को मिले स्टॉक्स का, लेकिन अगर मार्केट खराब करेगा तो कुछ भी नहीं कर सकता है आप, और वही होता हुआ देखने को मिल रहा है। गिरावट क्यों हुई आज? आज देखिए कोई बेसिक कारण अगर आप देखेंगे गिरावट का क्या है, सिर्फ रशिया यूक्रेन। हमारे मार्केट्स क्यों गिर रहे हैं? रशिया यूक्रेन। तो ये सब दोस्तों मुझे लगता है कि चीज़ अब तक चलती हुई देखने को मिलेगी। स्टॉक स्पेसिफिक में भी गिरावट आती हुई देखने को मिलेगी। बट डेफिनेटली मैंने ऐसा कहा कि अगर अच्छे स्टॉक्स आपको सही वैल्यू पे मिल रहे हैं, डिस्काउंट मिल रहे हैं, तो डेफिनेटली बाइंग करिए। मुझे लगता है कि TATA POWER सही लेवल्स पे मिल रहा है। अगर मैं आपको यहाँ पे कहूँ डेफिनेटली देखिए एच डी एफ सी, बहुत सारे स्टॉक्स है जो मुझे लगता है कि सही लेवल्स पर अभी मिलते हुए देखने को मिल रहे हैं। वो वीडियो अलग से एक बना देंगे कि कहाँ कहाँ पे आप बाइंग कर सकते हैं, बट डेफिनेटली अभी लेवल्स बहुत बढ़िया मिल रहे हैं बाइंग के लिए। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था। कल अगर बढ़िया रहता है मार्केट तो वापस से देखिए दो सौ तीस रुपये के अबाव के लेवल्स हम यहाँ पर विटनेस कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। Thank you friends for watching this video.